Hello friends, this is SP Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे B.Ed फर्स्ट सेमेस्टर में जो पेपर है आपका साइकोलॉजी का, इसमें हमने बहुत सारे टॉपिक्स जिनको क्लियर कर लिया था, ठीक है, चाहे वो आपका शैशवावस्था हो, बाल्यावस्था हो, किशोरावस्था हो, या शिक्षा मनोविज्ञान की विधियां हो, या इंडिविजुअल डिफरेंसेस की बात हो, ठीक है। प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप वहां से इन सभी टॉपिक्स को देख सकते हैं, या ग्रोथ एंड डेवलपमेंट हो, इसको भी बहुत अच्छी तरीके से हम समझ चुके हैं। आज हम लोग बात करेंगे कॉग्निटिव डेवलपमेंट की, यानी कि संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत की, जिसमें आपके सबसे पहले कौन आते हैं, जीन पियाजे, जिसमें मुख्य भूमिका निभाते हैं। चलिए, जो जीन पियाजे हैं उन्होंने एक बड़े स्तर पर, बड़े लेवल पर कॉग्निटिव डेवलपमेंट की बात की है और आज हम उन्हीं की बात करेंगे, जीन पियाजे की बात करेंगे, ठीक है। प्लेलिस्ट पूरी बनी हुई है, अगर आपने नहीं देखी है तो देख लीजिएगा। और ये हमारे जो इस तरीके के नोट्स होते हैं ये पेड होते हैं, अगर आप लेना चाहें तो आपको फीस पे करनी होगी और आज नोट्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो नंबर हमारा नोट कर लीजिए, अगर आप नोट्स के लिए इंटरेस्टेड हैं तो आप नोट्स ले सकते हैं, 9628182649, ओके, 9628182649, इस नंबर पर मैसेज करके आप नोट्स के बारे में जानकारी ले सकते हैं। कंप्लीट नोट्स की फीस 300 होती है। चलिए बात करते हैं जीन पियाजे की। आपने जीन पियाजे के बारे में सुना होगा, जाना होगा, लेकिन आज के इस क्लास को, आज के इस कॉन्सेप्ट को पूरी तरीके से समझने के बाद आपको दोबारा जीन पियाजे पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और आप आसानी से अपने एग्जाम में लिख सकते हैं, चाहे आपका टेट, सीटेट हो, B.Ed हो, हर जगह आपके काम आएगा। चलिए समझते हैं जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत को। चलिए देखिए, ये हैं आपके सामने जीन पियाजे जी। ओके, जीन पियाजे जो थे ये स्विस मनोवैज्ञानिक थे। स्विस क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये स्विट्जरलैंड के निवासी थे, इसीलिए इनको स्विस मनोवैज्ञानिक कहा जाता है। ये एक जीव वैज्ञानिक और मनोवैज्ञानिक भी थे, ये जीव वैज्ञानिक भी थे और मनोवैज्ञानिक भी थे, ठीक है। इनके सिद्धांत का नाम इनके सिद्धांत का नाम संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत है। मोस्टली जो इनके सिद्धांत को जाना जाता है वो संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के नाम से ही जाना जाता है। बाकी इनके सिद्धांत का नाम आपका विकासात्मक सिद्धांत भी है या अवस्था का सिद्धांत भी कहा जाता है। ओके, पियाजे ने मुख्यतः बालक के मानसिक विकास, किस पर, मेंटल डेवलपमेंट पर ध्यान केंद्रित किया है कि आखिर बच्चे में किस अवस्था में किस तरीके से मेंटल डेवलपमेंट होता है, मानसिक विकास किस तरीके से बच्चे में होता है, ठीक है। पियाजे का कहना है बच्चे नन्हे वैज्ञानिक हैं, बच्चे एक्सप्लोर करके सीखते हैं, बच्चे खोज करके सीखते हैं, इसलिए पियाजे ने बच्चों को नन्हे वैज्ञानिक भी कहा है। पियाजे ने अपना अध्ययन अपनी ही तीन संतानों का प्रेक्षण करते हुए आरंभ किया था, उन पर परीक्षण करते हुए आरंभ किया था, अपनी ही तीन संतानों पर इन्होंने आरंभ किया था।
इस शुरुआत के क्रम में उन्होंने आगे अन्य बच्चों पर भी अध्ययन किया। शुरुआत अपने बच्चों से की, फिर आगे बच्चों पर भी उन्होंने इस तरीके के परीक्षण किया। ठीक है, देखिए पियाजे ने कहा है संज्ञानात्मक विकास जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट है उसको एक्सप्लेन करते हुए पियाजे कहते हैं, क्या कहते हैं कि संज्ञान प्राणी का वह ज्ञान है। जैसे संज्ञान क्या है इसको भी हम लोग अभी डिटेल में समझेंगे। संज्ञान जो है वह प्राणी का वह ज्ञान है जिसे वह वातावरण के संपर्क में आने पर अर्जित करता है, गेन करता है, प्राप्त करता है। यह ज्ञान वातावरण के साथ समायोजन करने के लिए बहुत आवश्यक है। ठीक है, संज्ञान जैसे कि अब आप इस तरीके से समझिए, जैसे बहुत सारे लोग नहीं कहते हैं कि अरे यार ये चीज मेरे संज्ञान में नहीं है, यानी कि मुझे इस चीज की जानकारी नहीं है, वही संज्ञान है। ठीक है, किसी चीज की जानकारी होना ही संज्ञान है। ओके, जो आपको ज्ञान है, जो आपने ज्ञान अर्जित किया है, कहीं से भी अर्जित किया हो, वो आपके चीज आपके दिमाग में है तो वो आपके संज्ञान में है। जन्म के समय बालकों में केवल प्राकृतिक क्षमता रहती है। जन्म के समय बालकों में केवल प्राकृतिक क्षमता रहती है। आयु एवं परिपक्वता के साथ साथ जैसे जैसे बच्चे की आयु बढ़ती है, बच्चे में परिपक्वता आती जाती है, बच्चे में मैच्योरिटी आती जाती है, साथ ही साथ उसके अंदर संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं का भी विकास होता जाता है, कॉग्निटिव डेवलपमेंट भी उसी तरीके से ग्रो करता जाता है। पियाजे ने प्राणी के संज्ञान को उसकी जन्मजात संरचना एवं अनुभवों की अंतरक्रिया का परिणाम कहा है। पियाजे ने कहा है प्राणी के संज्ञान को क्या कहा है, उसकी जन्मजात जो संरचना होती है और अनुभव, उनकी अंतरक्रिया का परिणाम कहा है। ठीक है, चलिए दो चीजें समझ में आई कि जन्मजात संरचना और जो अनुभव होते हैं, जब इन दोनों के बीच में अंतरक्रिया होती है वही संज्ञान है। ठीक है, संज्ञानात्मक विकास जो पियाजे का है इसके कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हैं, इनको समझना बहुत आवश्यक है, यही मूल है इनके। ठीक है, पहली बात देखिए, संज्ञानात्मक विकास के जो महत्वपूर्ण संप्रदाय है उसमें सबसे पहला आपका अनुकूलन आता है, एडॉप्टेशन आता है। एडॉप्टेशन क्या होता है समझते हैं। पियाजे के अनुसार बालकों में वातावरण के साथ सामंजस्य करने की जन्मजात प्रवृत्ति होती है। हम जिस प्रकार के वातावरण में इस समाज में रहते हैं उसके साथ एडजस्टमेंट कर लेते हैं, सामंजस्य स्थापित कर लेते हैं। सामंजस्य का मतलब होता है एडजस्ट करना, अपने आप को, अपने आप को एडजस्ट कर लेना, यानी कि सामंजस्य स्थापित कर लेना है। भले ही जिस समाज में आप रह रहे हो लोग आपके मन के ना हो, वो समाज आपके लिए आ, मतलब आपके मन का ना हो, ठीक है, लेकिन फिर भी आप किसी न किसी तरह वहां एडजस्ट कर रहे हैं, तो ये क्या है, ये आप वहां सामंजस्य स्थापित कर रहे हैं। जन्मजात प्रवृत्ति होती है ये हमारे अंदर, जिसे अनुकूलन कहा जाता है। अनुकूलन प्रक्रिया की दो उप प्रक्रियाएं भी होती हैं। जो भी अनुकूलन हमारी प्रक्रिया होती है उसकी दो उप प्रक्रियाएं होती हैं, जिसमें एक तो आपका एसिमिलेशन आता है जिसे आत्मसातकरण कहते हैं, दूसरा अकोमोडेशन आता है जिसे समायोजन कहा जाता है। अब इन दोनों को हम अलग-अलग समझते हैं, आत्मसातकरण क्या होता है और समायोजन क्या होता है, समझिएगा। डिफरेंट ये जो एसिमिलेशन है, आत्मसातकरण है, इसका मतलब ये होता है कि जब पूर्व ज्ञान को नए ज्ञान के साथ जोड़ना, यानी कि जब आप अपने पहले ज्ञान को नए ज्ञान के साथ जोड़ लेते हैं तो इसे आत्मसातकरण कहते हैं। उदाहरण के माध्यम से हम समझते हैं कि पहले आपने शुरुआत में क्या था कि एक कुत्ता देखा, एक डॉग देखा, देखा कि आपने हाँ ये पूरा ब्लैक है, चार टांगे हैं, पूंछ है, कान है, और ये क्या करता है, ये ब्रो करता यानी कि भौंकता है, ठीक है। अब आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट बन गया कि ये क्या है, ये एक कुत्ता है, ओके, ये आपका ज्ञान था। फिर कुछ दिन बाद आपको क्या हुआ, ये डॉगी मिला। अब आपने देखा कि यार ये क्या है, फिर आपने आपके दिमाग में तो इसका ये चीज बनी हुई थी कि इस तरीके का कुत्ता होता है। फिर आपने देखा कि इसके भी कान हैं, इसके भी चार पैर हैं, ठीक है, पूंछ है, ये भी क्या कर रहा है, ये भी भौंक रहा है, ठीक है, ये भी भौंकता है, ये भी भौंकता है, यानी कि ये भी कुत्ता ही है और ये भी कुत्ता ही है, ओके। अब यहाँ पे, यहाँ पे आपने क्या कर लिया, अपने पूर्व ज्ञान जो ये था उसको आपने इसके साथ जोड़ लिया, यही आपका क्या हो गया, एसिमिलेशन हो गया, आत्मसातकरण हो गया, ओके। इसकी जो दूसरी है समायोजन। समायोजन क्या होता है, अकोमोडेशन क्या होता है, पूर्व अनुभव में जो भी आपने पहले एक्सपीरियंस गेन किया है, जो भी आपका अनुभव है, अब आप यहाँ पे उसमें परिवर्तन कर देते हैं, उसमें आप कुछ बदलाव कर देते हैं, ठीक है। जो आपका ये एसिमिलेशन था इसमें आपने बदलाव नहीं किया, इसमें आपने इसके साथ पूर्व ज्ञान को नए ज्ञान के साथ जोड़ दिया और आप समझ गए ये भी डॉगी है, अच्छा ये भी डॉगी है। लेकिन यहाँ पे अब आप उसमें क्या कर रहे हैं, परिवर्तन कर रहे हैं, कुछ ना कुछ बदलाव ला रहे हैं। पहले जो आपने अनुभव गेन किया उसमें परिवर्तन करके वातावरण के साथ अब आप तालमेल बैठा रहे हैं, इसी को समायोजन कहते हैं। जैसे कि पूर्व अनुभव यहाँ पे क्या हो गया, पूर्व अनुभव आपके दिमाग में जो है डॉग का एक वो चित्र बना हुआ था कि डॉग किस तरीके का होता है, ठीक है। फिर अब आपको क्या हुआ कि एक बिल्ली दिखाई पड़ी, आपने देखा ये कुत्ता है क्या, फिर आपने देखा यार कान इसके भी हैं, चार पैर इसके भी हैं और पूंछ इसके भी है, लेकिन एक डिफरेंस है, कुत्ता भौंक रहा था और बिल्ली क्या कर रही है, म्याऊं म्याऊं कर रही है, है ना।
अब आपने क्या कर लिया, अब आप समझ गए कि अरे नहीं, ये डॉग नहीं है, ये म्याऊं करता है और वो भौंकता है। तो आपने यहाँ पे परिवर्तन कर लिया कि ये कोई दूसरा जानवर है, यानी कि ये बिल्ली है। अब आपने यहाँ पे परिवर्तन कर दिया अपने पूर्व अनुभव में, इसी को अकोमोडेशन कहते हैं। आगे समझते हैं सौम्यधारण क्या होता है, इक्विलिब्रेशन क्या होता है। इसका कॉन्सेप्ट अनुकूलन के कॉन्सेप्ट से मिलता जुलता है। जिस तरीके से अनुकूलन का मतलब हमने क्या समझा था कि जिस तरीके का भी समाज है या स्कूल है, विद्यालय, जहां भी हम हैं, हम उस तरीके के लोगों के साथ अगर अपने आप को एडजस्ट कर रहे हैं तो वो अनुकूलन है। तो ये सौम्यधारण भी उसी के साथ मैच करता है। इसका कॉन्सेप्ट अनुकूलन के कॉन्सेप्ट से मिलता जुलता है। ये एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा बालक आत्मसातकरण और समायोजन की प्रक्रियाओं के बीच एक संतुलन कायम करता है। अभी आपने आत्मसातकरण पढ़ा, आपने समायोजन को समझा। अब ये जो सौम्यधारण है ये इन दोनों के बीच क्या करेगा, एक संतुलन कायम करने का काम करेगा। ठीक है, ये हमारा सौम्यधारण होता है। देखिए, जब बालक के सामने ऐसी भी कोई जो है परिस्थिति या कोई प्रॉब्लम क्रिएट होती है जिसका उसे कभी अनुभव नहीं हुआ था, हमारे सामने बहुत सारी ऐसी समस्याएं होती हैं जो जीवन में पहली बार हमारे सामने आती हैं, कभी हमें उनका एक्सपीरियंस अनुभव नहीं हुआ होता है, तो इससे उसमें एक तरह का संज्ञानात्मक असंतुलन उत्पन्न हो जाता है। जब हमारे सामने कोई नई प्रॉब्लम क्रिएट होती है तो हमारे दिमाग में क्या होता है, एक असंतुलन पैदा हो जाता है, जिसे दूर करने के लिए या संतुलन में या उसको बैलेंस में लाने के लिए, संतुलन में लाने के लिए वह आत्मसातकरण या समायोजन या तो कई बार फिर दोनों ही प्रक्रियाओं को अपनाता है। यही आपका क्या होगा, इसी को सौम्यधारण कहा गया है। अब देखिए, समझते हैं संज्ञानात्मक संरचना क्या है। ये भी आपका एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जीन पियाजे के सिद्धांत का। संज्ञानात्मक संरचना का मतलब होता है कॉग्निटिव स्ट्रक्चर्स, बालक के मानसिक संगठन या मानसिक क्षमताओं को ही संज्ञानात्मक संरचना कहा जाता है। बालक का बालक का जो भी मानसिक संगठन है, उसकी जो भी मानसिक क्षमता है, क्योंकि हम सबकी मानसिक क्षमता अलग-अलग होती है, योग्यता अलग होती है, रुचि अलग होती है, तो जो भी आपकी मानसिक क्षमता है उसी को संज्ञानात्मक संरचना कहा गया है। अब मेंटल ऑपरेशन को समझिए, मानसिक संक्रिया क्या होती है। जब भी बालक किसी समस्या के समाधान पर चिंतन करता है, जब भी बालक किसी प्रॉब्लम पर, किसी समस्या पर चिंतन करता है, उसके समाधान पर चिंतन करता है कि आखिर ये प्रॉब्लम सॉल्व कैसे होगी, वह मानसिक संक्रिया करते समझा जाता है कि बालक यहाँ क्या कर रहा है, मानसिक संक्रिया कर रहा है। यहाँ बच्चा कोई भी काम कर रहा है, होमवर्क कर रहा है, लेकिन उसके सामने एक नई समस्या खड़ी हो गई है, ठीक है, कि अब इस ये जो होमवर्क आज का मिला है इसको कैसे सॉल्व किया जाए। तो अब यहाँ पे वो उसको हल करने के लिए क्या कर रहा है, चिंतन की कर रहा है। इसी को मानसिक संक्रिया कर कहते हैं कि बच्चा यहाँ पे मानसिक संक्रिया कर रहा है। आगे बढ़ते हैं भाई, बात करते हैं स्कीम्स की। स्कीम्स क्या होता है, जिसको देखिएगा, व्यवहारों के संगठित पैटर्न, एक ऑर्गेनाइज्ड पैटर्न को आसानी से दोहराया जा सकता है। स्कीम्स में क्या होता है कि जो भी एक ऑर्गेनाइज्ड पैटर्न है, एक संगठित पैटर्न है, उसको आसानी से आप दोहरा सकते हैं। कैसे? उदाहरण के माध्यम से समझिए। जैसे बालक स्कूल जाने के लिए जब अपनी किताब कॉपी वर्ग रूटीन के अनुसार आज कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाया जाएगा, है ना, आर्ट का पीरियड है या गेम पीरियड है, किस सब्जेक्ट में किस पीरियड में क्या पढ़ाया जाएगा, जब बालक उस अकॉर्डिंग अपना टाइम टेबल के अकॉर्डिंग बुक्स बैग में रखता है तो ये क्या है, ये ऑर्गेनाइज्ड पैटर्न के अंतर्गत आता है। ठीक है, बालक स्कूल जाने के लिए जब अपनी किताब कॉपी वर्ग रूटीन के अनुसार बैग में रखता है, फिर स्कूल ड्रेस पहनता है, आज बृहस्पतिवार तो नहीं है, व्हाइट ड्रेस पहन के तो नहीं जानी है, शनिवार तो नहीं है, व्हाइट ड्रेस व्हाइट शूज तो पहन करके नहीं जाने हैं, फिर वो उसी के अकॉर्डिंग अपने जूते पहनता है। तब व्यवहार के ये सभी संगठित पैटर्न को स्कीम्स कहा जाता है और इसको आसानी से दोहराया जा सकता है क्योंकि बच्चे के दिमाग में वो पैटर्न ऑर्गेनाइज्ड हो गया है, संगठित हो गया है कि मुझे किस दिन कौन सा, कौन सी बुक्स लेकर के जानी है, टाइम टेबल के अकॉर्डिंग कैसे बैग तैयार करना है, किस दिन कौन सी ड्रेस पहन करके जानी है। ठीक है, ये सभी ऑर्गेनाइज पैटर्न के अंतर्गत आता है और इनको बालक आसानी से दोहरा सकता है। स्कीमा क्या होता है? बालक के दिमाग में जो चीज पहले से स्टोर होती है वह उनका प्रयोग करके किसी विषय के प्रति एक एक धारणा बना लेता है और उसे स्कीमा कहा जाता है। तो ये इसके कुछ इंपॉर्टेंस इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हो गए। अब हम समझते हैं पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास की चार अवस्थाएं बताई हैं। पियाजे ने जो बच्चे के अंदर कॉग्निटिव डेवलपमेंट होता है वो चार स्टेजेस से होकर के गुजरता है, चार अवस्थाओं से होकर के गुजरता है। इनको समझते हैं। देखिएगा पियाजे की जो चार अवस्थाएं हैं, पहली जो अवस्था है जिसको हिंदी में संवेदी क्रियात्मक अवस्था कहते हैं, इंग्लिश में सेंसरी मोटर स्टेज कहते, कहते हैं, जिसका जो समय दिया गया है वो जीरो से दो साल का समय दिया गया है। ठीक है, कहा गया है कि बच्चे की जो पहली अवस्था है संवेदी क्रियात्मक अवस्था, ये जीरो से दो साल तक चलती है। दूसरी जो अवस्था बताई गई है वह पूर्व संक्रियात्मक अवस्था बताई गई है, जिसे इंग्लिश में प्री ऑपरेशनल स्टेज कहते हैं, जिसका टाइम दो से सात वर्ष बताया गया है। पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास की जो तीसरी अवस्था बताई है उसका नाम स्थूल या मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है, जिसको इंग्लिश में कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज कहा गया है, जिसकी उम्र बताई गई है सात से ग्यारह वर्ष। पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की जो चौथी अवस्था है उसका नाम औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था है, जिसको इंग्लिश में फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज कहते हैं, और यह आपकी एडोलसेंस तक बताई गई है, यानी कि इस कहां से operational formal operational adolescence adulthood तक बताई गई है, वयस्कावस्था तक बताई गई है। ठीक है, मान के चलिए बारह से अठारह वर्ष तक। ओके, अब इसको डिटेल में समझते हैं। पहली हमने क्या बताई थी, संवेदी पेशी अवस्था कहिए या संवेदी क्रियात्मक अवस्था कहिए, सेंसरी मोटर स्टेज, 0 से 2 वर्ष की अवस्था होती है। इस अवस्था में शिशुओं का विकास 6 उप, उप अवस्थाओं से होकर के गुजरता है। ये जो पहली अवस्था है इसके अंतर्गत 6 और अवस्थाएं आती हैं। कौन कौन सी? पहली है प्रतिवर्त क्रियाओं की अवस्था, जो कि 0 से 30 दिन यानी कि सिर्फ 1 महीने की होती है। इस अवस्था में बालक क्या करता है? इस अवस्था में बालक को जैसे चूसना, रोना और अन्य शारीरिक क्रियाएं आती हैं, इसके अलावा उसको कुछ भी नहीं आता। 1 महीने के बच्चे को कुछ भी मुंह में दे दो वो उसको चूसने की कोशिश करेगा और सिर्फ रोना जानता है। जो दूसरी अवस्था इसके अंतर्गत आती है उसका नाम है प्रमुख वृत्तीय प्रतिक्रियाओं की अवस्था। ये 1 से 4 महीने के बच्चे के लिए बात कही गई है कि इसमें बच्चा 1 से 4 महीने का है। इस अवस्था में बालक आत्मसातीकरण और समंजन करना सीख जाता है। फिर आपकी तीसरी अवस्था बताई गई है गौण वृत्तीय प्रतिक्रियाओं की अवस्था, stage of secondary circular stage. यहाँ पे बच्चा 4 से 8 महीने का बच्चा है। 4 से 8 महीने के बच्चे के अंदर कौन-कौन से गुण, अ, विकसित हो जाते हैं? इस अवस्था में शिशु वस्तुओं को उलटने पलटने और छूने पर अपना अधिक ध्यान देता है और वो जानबूझकर कुछ ऐसी अनुक्रियाओं को दोहराता है जो उसे सुनने में या उसे करने में रोचक लगती है। यहाँ बच्चा जो 8 महीने का बच्चा होता है वो किसी भी चीज़ को उल्टेगा पलटेगा और फिर जब कोई नई एक्टिविटी होगी तो वो हंसेगा, है ना, या अन्य क्रियाएं करेगा, ऐसे काम करेगा जिससे उसको मनोरंजन यानी कि अच्छा लगता है, ठीक, आनंद आता है। नेक्स्ट वन है गौण स्कीमेटा के समन्वय की अवस्था। यहाँ बच्चा 8 से 12 साल का हो रहा है। इस अवस्था में बालक उद्देश्य और उस तक पहुंचने के साधन में अंतर करना प्रारंभ कर देता है। यानी कि जैसे अगर कोई खिलौना छिपा दिया जाता है बच्चे का, यहाँ बच्चा मान लीजिए 1 साल का हो रहा है धीरे धीरे, अगर बच्चे का कोई भी खिलौना छिपा दिया जाता है तो वो उसके लिए वस्तुओं को इधर-उधर हटाकर खोज जारी रखता है कि खिलौना यहीं पे रखा था, आखिर गया कहाँ, ढूंढने की कोशिश करता है। वयस्कों द्वारा किए जाने वाले कार्यों का अनुकरण भी करता है। यानी कि जैसा आप करेंगे 1 साल का बच्चा भी वैसा ही करने की कोशिश करेगा। अगर आप भगवान के सामने बैठ करके पूजा पाठ कर रहे हैं तो बच्चा भी रोएगा कि हमको भी दो, हम भी अगरबत्ती लगाएंगे या जो है दीपक जलाएंगे या जो भी पूजा पाठ आप कर रहे हैं, तो कोशिश करता है बच्चा ऐसा सब करने की। जो इसकी पांचवी अवस्था बताई गई है वो ये कि तृतीय वृत्तीय प्रतिक्रियाओं की अवस्था। यहाँ पे बच्चा 12 से 18 महीने का हो रहा है। इस अवस्था में 12 से 18 यानी 1 से 1.5 साल का बच्चा है। इस अवस्था में बालक वस्तुओं के गुणों को प्रयास एवं त्रुटि विधि से सीखने की कोशिश करता है। बच्चा किसी भी चीज को, किसी भी काम को करता है, फिर गलत हो जाता है, फिर दू-, दू-, दूसरी बार करने की कोशिश करता है, प्रयास करता है, गलतियां होती हैं, फिर प्रयास करता है, फिर गलतियां होती हैं, ऐसे वो सीखता है धीरे धीरे।
मानसिक संयोग द्वारा नए साधनों की खोज की अवस्था, stage of the invention of new means through mental combination. यहाँ बच्चा 18 से 24 माह, धीरे धीरे बच्चा डेढ़ से दो साल का हो रहा है। इस अवस्था में क्या होता है, बालक वस्तुओं के बारे में चिंतन करना प्रारंभ कर देता है, चीजों के बारे में सोचना शुरू कर देता है। अब बच्चे में वस्तु स्थायित्व यानी कि ऑब्जेक्ट परमानेंस का गुण भी आ जाता है। ठीक है, तो ये इसकी जो पहली अवस्था थी आपकी, जिसका नाम संवेदी क्रियात्मक अवस्था है, इंग्लिश में जिसको सेंसरी मोटर स्टेज कहते हैं, इसकी छह उपअवस्थाएं भी हमने समझ ली। अब हम इसकी जो मैं जो पियाजे ने अपने संज्ञानात्मक विकास में दू-, दूसरी अवस्था बताई है, उसका नाम है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। यह अवस्था दो से सात वर्ष तक चलती है। यह प्रारंभिक बाल्यावस्था होती है। क्या होती है ये? प्रारंभिक बाल्यावस्था होती है। इस अवस्था को दो अवधियों में बांटा गया है। एक तो इसमें आती है प्राक संप्रत्यात्मक अवधि, जहां बच्चा दो से चार साल का होता है। दूसरी अंतर्दर्शी अवधि, जहां बच्चा चार से सात साल का होता है। इस अवस्था में बालक खेल के प्रति अत्यधिक रुचि रखता है। भाई जो बालक दो से सात वर्ष का हो रहा है, जाहिर सी बात है बच्चा यहाँ पे खेल में ज्यादा इंटरेस्ट दिखाता है। जो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था रहती है, कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज, सात से ग्यारह साल तक। इस अवस्था में बालक दो प्रकार की क्रियाएं करता है। क्या करता है? इस अवस्था में बालक दो प्रकार की क्रियाएं करता है। प्रथम क्रिया के अंतर्गत समाज में प्रमुख बनकर रहना चाहता है। पहली बात तो यह है कि इसमें बालक क्या करता है, समाज में प्रमुख बनकर के रहना चाहता है। दूसरी बात क्या है, दूसरे के अंतर्गत वह वातावरण की अनेक घटनाओं में अपने लिए उपयुक्त घटना चुन करके उसके साथ समायोजित होता है। यानी कि वातावरण की जो भी घटना है उसमें उसके लिए क्या उपयुक्त है, क्या उचित है, उसके साथ वो समायोजन करता है। उनमें तर्क और चिंतन करने की क्षमता प्रकट हो जाती है। वह दूसरे के दृष्टिकोण को समझने लगता है। किसी कार्य को करने से उसका क्या प्रतिफल होगा, ऐसा सोचना और चिंतन करना भी प्रारंभ कर देता है। अब इसकी जो लास्ट स्टेज आती है, जिसको औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था कहा गया है, जहां बच्चा ग्यारह से पंद्रह वर्ष तक का होता है। इस अवस्था में किशोरों का चिंतन अधिक लचीला होता है। क्या होता है? यहाँ पे जो किशोर होते हैं, जो अडल्ट बच्चे होते हैं, है ना, एडोलसेंस में जो आते हैं, उनका चिंतन बहुत लचीला होता है और प्रभावी भी हो जाता है। उसके चिंतन में पूर्ण क्रमबद्धता आ जाती है। अब वे किसी भी समस्या का समाधान काल्पनिक रूप से सोच करके और चिंतन करने में सक्षम हो जाते हैं। काल्पनिक का मतलब हो गया अमूर्त रूप से सोच सकते हैं किसी के बात, किसी भी बात, किसी भी समस्या के बारे में काल्पनिक रूप से सोच सकते हैं, अमूर्त रूप से सोच सकते हैं और फिर उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन भी निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से हमने जीन पियाजे को बहुत ही आसान भाषा में समझ लिया। अगर आपने अभी तक हमारे नोट्स ना लिए हो तो मैसेज करके नोट्स ले सकते हैं, नंबर हमने आपको दे दिया है, नंबर हमारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी पड़ा है।
क्लास कैसी रही कमेंट करके जरूर बताइए। नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे लेव वाइगोत्स्की की, इनको समझेंगे, ठीक है। चलिए थैंक यू सो मच, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।